दोस्तों, आपने पनीर तो कई बार बनाया होगा और खाया भी होगा, लेकिन दोस्तों आज मेरे तरीके से आलू पनीर शिमला मिर्च की सब्जी जब आप एक बार बनाएंगे तो ढाबा स्टाइल या फिर होटल स्टाइल या फिर अपने घर के पुराने तरीके सब भूल जाएंगे। और आज हम बनाएंगे आलू पनीर शिमला मिर्च की सब्जी, जो एक बार बनाएंगे ना तो यकीन मानिए कि वो तो उंगली चाटने के साथ साथ प्लेट भी चाट जाएंगे। और यहाँ तक कि आपके भगोने में, जिस भगोने में या कढ़ाई में आप बनाएंगे ना, उसमें तो सब्जी बिल्कुल भी नहीं बचेगी, एक ही टाइम में पूरी की पूरी एकदम फिनिश। इतनी टेस्टी और स्वादिष्ट बनने वाली है दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर लिया है, मैंने यहाँ पर चार टमाटर, एक बड़ी शिमला मिर्च ली है और यहाँ पर थोड़ी सी प्याज ली है। कुछ प्याज के लच्छे बनाए हैं मैंने, आपने देखा ही है। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर लिया है और 500 ग्राम मैंने आलू लिए हैं। आलू को अपनी मनपसंद से आप कट कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, कोई भी सब्जी को काटने से पहले आपको धो लेना है, काटने के बाद बिल्कुल भी नहीं धोना। तो मैंने यहाँ पर तेल चढ़ा दिया है एक कढ़ाई में, और कढ़ाई में तेल डालने के बाद ये गर्म हो चुका है। तो अब इसमें डाल दिया है मैंने पूरा का पूरा अपना आलू, जो मैंने आलू को छील कर कट किए थे, पीस बनाए थे। तो इस तरह से पीस किए हैं मैंने, जैसे पनीर के पीस किया जाता है। और अब हम इसे इतना फ्राई करेंगे कि आलू खूब अच्छी तरीके से हार्ड हो जाए, यानी ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस हल्का सुनहरी कलर इसमें आ जाए। अब आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, बस इतना ही कलर मुझे चाहिए था। अब इसे मैं यहाँ से तेल को बचा बचा कर सारे आलू बाहर एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। अब यहाँ पर हम फ्राई करेंगे पनीर। पनीर के भी मैंने पीस अपने मनपसंद से किए हैं, आप अपने हिसाब से इसके पीस बना सकते हैं। पनीर को हम फ्राई करेंगे एकदम डार्क कलर होने तक, यानी एकदम बहुत ही ज़्यादा तेज़ कलर हो जाता है। आप देख सकते हैं, ऐसा जब कलर हो जाए तो हम पनीर को यहाँ से निकाल लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर और प्याज, इसको भी यहाँ पर फ्राई कर लेंगे और इतना फ्राई करेंगे कि इसमें बहुत ही ज़्यादा तेज़ कलर आ जाए, यानी एकदम गोल्डन तेज़ कलर हो जाएगा। तो तब हम इसे यहाँ से निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हैं पकते पकते कितना तेज़ कलर हो चुका है। तो दोस्तों आप सोच रही होंगी तो बहुत ही ज़्यादा तेज़ कलर हो चुका है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इतना तेज़ कलर का अगर आप प्याज और टमाटर को फ्राई करेंगे ना कि सब्जी में तो इतना टेस्ट होता है कि बस इस तरह से जब हम फ्राई करके सब्जी बनाते हैं ना तो इतना टेस्ट आता है कि सब्जी में चार चांद लग जाते हैं और खाने वाले इतनी तारीफ करते हैं कि बस खुद पे समाई नहीं जाती है। अब जो मैंने लच्छे बनाए थे प्याज के, वो भी मैं इसमें हल्का सा जोश दे लूँगी, यानी बिल्कुल एकदम हल्का सा फ्राई करेंगे।
अब आप देख सकते हैं जैसे ये फ्राई हो चुका है, इससे ज़्यादा हम और फ्राई नहीं करेंगे। हल्का मुलायम यानी सॉफ्ट हो जाए तो बस इसे यहाँ से निकाल लेंगे। अब जिस तरह से मैंने प्याज को फ्राई किया है, बस इतना ही जोश हमें शिमला मिर्ची की पीस में देना है। जो हमने शिमला मिर्च काट कर रखी है, ये भी हमें ज़्यादा मुलायम यानी ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करनी है, बस इसको भी प्याज की बराबर ही सॉफ्ट करनी है। अब आप देख सकते हैं जो पनीर है अच्छा एकदम टाइट हार्ड हो चुका है। ये अब घुलने की फॉर्म में नहीं है, अगर हम सब्ज़ी बनाते हैं तो बिल्कुल नहीं घुलेगा। और आलू को आप देख सकते हैं, आलू भी फ्राई करते करते अच्छे से पककर तैयार हो चुका है। जब हम इसे फ्राई करते हैं तो हार्ड हो जाता है और जैसे ही हम इसे ठंडा करते हैं तो आलू के अंदर एकदम सॉफ्ट हो जाता है, यानी मुलायमत आ जाती है। तो अब हम यहाँ पर सारा छिलका उतार लेंगे टमाटर का। आप चाहे तो आप छिलके समेत भी यानी छिलका वाला भी टमाटर पीस सकते हैं, लेकिन छिलका उतारने से और भी अच्छा टेस्ट हो जाता है। अब यहाँ पर लेंगे हम इस तरह से दूधिया नारियल, यानी ये हमारा जो नारियल है, कच्चा नारियल है ये, इसको हम ऊपर से छील लेंगे इस तरह से, इसकी जो ऊपर की स्किन है इसे उतार लेंगे चाकू की मदद से। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि नारियल कौन डालता है। दोस्तों आज जब एक बार इसे बनाकर और डालकर तो एक बार देखिए ना ट्राई करके, तभी तो आपको मालूम होगा ना कि कितनी टेस्टी ये सब्जी बनी है। और जो हम मसाले डालते हैं, कोई मसाला नहीं डालेंगे, छोले मसाला या पाव भाजी मसाला या फिर पनीर मसाला, कुछ भी मसाला नहीं डालेंगे और ना ही हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। अब ऐसे कुछ भी मसाले नहीं डालेंगे। अब दोस्तों मैंने यहाँ पर 50 ग्राम के करीब ले लिया है नारियल, छील कर ले लिया है और इसको बारीक बारीक पीस में काट लिया है। अब इसमें ही डाल देंगे फ्राई किया हुआ प्याज और टमाटर। अब इसे हम पीस लेंगे बिना पानी के। इसे एकदम फाइन पेस्ट बनाना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका फाइन पेस्ट बन चुका है, यानी एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है। इसे साइड में करेंगे और अब यहाँ पर हम चलते हैं गैस की तरफ। तो आप देख सकते हैं पहले से इसमें तेल काफ़ी है, तो इसमें से हम थोड़ा सा तेल निकाल लेंगे। इसमें हमने तेल रखा है 100 ग्राम, आपको कम ज़्यादा लगे कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसमें आधी चम्मच हमने डाल दिया हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच मिर्ची लाल पाउडर। और अब यहाँ पर डाल देंगे कम तीखी वाली हरी मिर्ची, छः हरी मिर्ची थी। अगर आपके पास तीखी मिर्ची है तो कम डालें, आप अपने मनपसंद से मिर्ची कम या ज़्यादा कर सकते हैं या फिर इसमें से कोई मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने इसे यहाँ पर एक मिनट के लिए पका लिया। अब इसमें डाल देंगे फीटा हुआ दही और थोड़ा सा इसमें डाला था दूध। दोस्तों दूध डालने से है ना दही हल्की मीठी सी हो जाती है। अगर आपके पास मीठी सी दही है तो आप इसमें दूध यूज़ ना करें, बस खाली दही काफ़ी है, लेकिन खट्टी दही बिल्कुल भी ना डालें। तो दोस्तों अब मैंने यहाँ पर फ्राई किया हुआ जो मसाले पीस कर रखे थे वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं।
स्वाद अनुसार नमक डालेंगे।
अब दोस्तों मैंने इसमें लहसुन नहीं डाला है, कब डलेगा मैं उसे आपको ज़रूर बताऊँगी। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साइड वाले घंटी भी ज़रूर दबा दें। और दोस्तों अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। अब मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाले ने हल्का हल्का सा तेल छोड़ दिया है, इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर लहसुन। अब आप सोच रहे हैं लहसुन पहले क्यों नहीं डाला? दोस्तों मैंने पहले इसलिए नहीं डाला है क्योंकि अगर इस टाइम हम लहसुन डालते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आता है, इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। अब लहसुन के कच्चेपन की चली जाए इसलिए हमने यहाँ पर तीन से चार मिनट इसे और पका लिया। अब आप देख सकते हैं इसने खूब अच्छे से तेल छोड़ दिया है, तो इसे हम यहाँ पर अच्छे से चला देंगे। और अब आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी तरीके से फटाफटा सा मसाला हो चुका है। अगर आपका मसाला भूनने के टाइम फटाफटा सा हो चुका है तो समझिए आपका मसाला बहुत ही अच्छी तरीके से भुनकर तैयार हो चुका है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे सारी अपनी सब्जी, जैसे शिमला मिर्च और प्याज के लच्छे जो मैंने फ्राई किए थे वो सब इसमें डाल देंगे। इसमें डालेंगे यहाँ पर प्लेट को थोड़ा सा धोकर, क्योंकि प्लेट में बहुत ही ज़्यादा मसाला और तेल लगा था, तो दोस्तों वो भी मैंने इसमें धोकर डाल दिया है। एक कप और डाल देंगे तो मैंने कुल मिला के यहाँ पर दो कप पानी डाला है। अब दो कप पानी डालने के बाद जो मैंने पनीर और आलू को फ्राई किया था ये भी मैं इसी के अंदर डाल दूंगी। अब पनीर और आलू को अच्छे से मसाले में इस तरह डुबा देंगे ताकि अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। और अब इसे यहाँ पर ढककर तीन मिनट के लिए पका लेंगे। तब तक इसमें बहुत अच्छा खद्दा आ चुका है। आप देख सकते हैं इसमें डाल देंगे हरा धनिया पत्ता, इससे बहुत ही अच्छी सौंधी सौंधी खुशबू आती है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और हमारी सब्जी का टेस्ट भी बढ़ जाता है। अब इसे यहाँ पर मैंने गैस को कर दिया है बंद, आप देख सकते हैं। और इसे यहाँ पर दो मिनट के लिए और यहाँ पर ढक कर रख देंगे गैस के ऊपर ही। तो इससे जो है ना एक तो खुशबू बहुत अच्छी हो जाती है और एकदम लुक बहुत अच्छा आता है। आप देख सकते हैं दोस्तों, वाह क्या बेहतरीन, कितना प्यारा है ना दोस्तों। अब चलिए यहाँ पर हम गैस से इसे नीचे उतार लेते हैं। देखा दोस्तों, बिना किसी मसाले के सब्जी बनकर हो गई तैयार। ना इसमें हमने पनीर मसाला डाला, ना मटर मसाला, कुछ भी मसाला नहीं डाले हैं। बस नॉर्मल से जो अपने किचन में मसाले होते हैं वही मसाले डाले हैं और सिंपल तरीके से बनाई हैं और एकदम टेस्टी इतनी है कि बस अगर आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो उंगलियां चाट जाएंगे दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो दोस्तों रेसिपी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और वीडियो लाइक दोस्तों में शेयर करें। प्लीज़ दोस्तों हमें सपोर्ट ज़रूर करें। तो दोस्तों वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन लाइक नहीं करते, तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना।
और चैनल सब्सक्राइब, अगर आप हमारे वीडियो पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, मेरा तो मन बिल्कुल भी नहीं रुक रहा है, मतलब मन इतना ललचा चुका है कि बस मन कर रहा अभी सर्व कर लूँ, लेकिन दोस्तों मैं छोड़ने वाली भी नहीं हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक थाली में खाना परोस लिया है। यहाँ पर मैंने एक बाउल में अलग सब्जी ले लिया है खीरे की, मैंने यहाँ पर सलाद ले लिया। आपको तो पता ही है दोस्तों, मैं खीरे की सलाद बहुत पसंद करती हूँ। और यहाँ पर ले लिया है रोटी धनिया की फ्लेवर से बनाकर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये देखिए दोस्तों, वाह। तो दोस्तों आपको तो पता ही है, अगर अच्छी सब्जी बन जाए, अच्छा खाना बन जाए तो मैं कभी वेट नहीं कर सकती हूँ, बिल्कुल भी इंतज़ार नहीं कर सकती, बस फटाफट सब करने के लिए तैयार हो जाती हूँ। तो चलें मैं तो सब कर लेती हूँ। हम्म, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लग रही है दोस्तों, यकीन ही नहीं होता है कि इतनी स्वादिष्ट बिना किसी मसाले के सब्जी बन सकती है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लग रही है। मैं गारंटी ले सकती हूँ, जब आप मेरे तरीके से एक बार ये सब्जी बनाएंगे तो पुराने तरीके सारे भूल जाएंगे। ठेले वाली या फिर होटल वाली पनीर आलू की सब्जी बिल्कुल भी नहीं लाओगे और अपने ही घर पर सस्ते में बनाकर तैयार करेंगे। जब आप इसे एक बार बनाएंगे ना तो आपको बिलीव ही नहीं होगा, यकीन ही नहीं होगा कि इतनी टेस्टी बिना किसी मसाले की सब्जी बन सकती है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो दोस्तों मेरा तो पेट भर गया, अब आपका क्या? आपका तो अभी पेट खाली है ना, तो फटाफट से सब्जी बनाइए, ट्राई कीजिए और पेट भरिए। तो चलते हैं, मिलते हैं अगले को नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।